अमेरिका को भारत ने दिया झटका, उनतीस उत्पादों पर लगाया import duty, आयात शुल्क। भारत ने उनतीस अमेरिकी उत्पादों पर रविवार को आयात शुल्क में बढ़ोतरी करने का फैसला फाइनली कर लिया है। अमेरिका द्वारा पिछले साल स्टील और एल्युमिनियम पर आयात शुल्क बढ़ाने के बाद भारत ने यह प्रतिक्रिया दी है। हालांकि दोस्तों, आप सभी को बता दूं, इस डिसीजन को भारत कई बार से टालते आ रहा था, लेकिन जब इंडिया ने देखा कि अमेरिका हमारे खिलाफ सख्त पे सख्त एक्शन लिए जा रहा है, जैसा उन्होंने इंडिया को जीएसपी से बाहर कर दिया और उसके बावजूद सब सोर्स, सब अपील, सब सपोर्ट करने के बावजूद इंडिया को वापस शामिल नहीं किए जीएसपी में, तो इंडिया ने यह प्रतिक्रिया दी है क्योंकि जीएसपी से निकलने के बाद हो सकता है इंडिया को रेवेन्यू का लॉस हो। तो इंडिया ने फाइनली रेवेन्यू का लॉस से बचने के लिए अमेरिकी की डिसीजन का कड़ा विरोध करते हुए उनतीस उत्पादों गुड्स पर import duty बढ़ा दी है। आइए देखते हैं कौन-कौन से वो आइटम हैं जिसपे import duty government of India prime minister Modi की तरफ से बढ़ाई गई है। अमेरिकी अखरोट पर तीस परसेंट से बढ़ाकर एक सौ बीस परसेंट कर दी गई है import duty. इसके अलावा चना और मसूर दाल पर तीस परसेंट से बढ़ाकर सत्तर परसेंट और अन्य दालों पर चालीस परसेंट तक ड्यूटी बढ़ा दी गई है। इसके अलावा बोरिक एसिड के साथ साथ अन्य रसायनों पर भी import duty लगा दी गई है। और इसके अलावा सेब, नाशपाती और कुछ स्टील के उत्पादों पर भी import duty बढ़ाई गई है। अब आइए देखते हैं import duty बढ़ाने से इंडिया को कितना रेवेन्यू जनरेट होगा। तकरीबन इक्कीस दशमलव सत्तर करोड़ डॉलर का रेवेन्यू जनरेट होगा, जो इंडियन रुपीस में पंद्रह सौ करोड़ रुपए का है।
आप कमेंट में बताइए ये फैसला इंडिया का आपको कैसा लगा? क्या इंडिया को इस तरह के फैसले लेने की ज़रूरत है या फिर अमेरिका के सामने स्लोली स्लोली आराम से चलना चाहिए जैसे हम पहले चला करते थे? Thank you so much.